एक्चुअली वो पूरा ही अनएथिकल था। आइडिया आइडिया अच्छा था। और एक्चुअली बहुत सारे इंटरव्यूज हुए हैं, लेकिन ये चीज़ मैंने कभी कहीं भी शेयर नहीं की है जो अभी मैंने इस वीडियो में शेयर की है।
दोस्तों A2 Sir के वीडियो से आपने आज तक बहुत कुछ सीखा होगा। बहुत कम लोग जानते हैं कि A2 Sir जितने बेटर creator है उससे भी बेटर एक business person है। आज की इस वीडियो podcast में बिजनेस के रिगार्डिंग बहुत सारे इंसाइट्स आपको A2 Sir से मिलने वाले हैं। अगर आपके दिमाग में कोई आइडिया है तो उसको एग्जीक्यूट कैसे करना है और इस प्रोसेस में आपके पास क्या-क्या प्रॉब्लम्स आने वाले हैं और उन प्रॉब्लम्स को कैसे टैकल करना है, ये सारी बातें आज के वीडियो podcast में आपको देखने को मिलेगी। सो एक मिनट भी इस वीडियो podcast का मिस मत करना। So let's start the podcast with A2 sir. Sir आप यूट्यूब में बहुत टाइम से हो, यूट्यूब में ऐसा कोई बंदा नहीं है मतलब जो यूट्यूब देखता है और वो आपको नहीं जानता है, ठीक है। तो यूट्यूब में आपका जो फॉलोअर बेस है वो बहुत ज़्यादा है, आपके पास बटन्स भी बहुत ज़्यादा है और वो भी बहुत लोगों के लिए एक इंस्पिरेशन है। तो आपने यूट्यूब की जो जर्नी थी वो बहुत जगह पे आपने बताई हुई है और बहुत से लोग आपकी जर्नी को जानते हैं, बट बहुत कम लोग जानते हैं कि इस यूट्यूबर के पीछे एक एंटरप्रेन्योर भी छुपा हुआ है। तो उस एंटरप्रेन्योर को आज मेरे को बाहर लाना है और जो आपके दिमाग में बिजनेस के लिए जो चीज़ है, बिजनेस के लिए जो आपका माइंडसेट है, आप कैसे बिजनेस को देखते हो, वो आज हमारे ऑडियंस के साथ आप शेयर करोगे, राइट? तो आपको आपका Business Journey कहाँ से स्टार्ट हुआ और क्या वजह थी कि आप बिजनेस में उतरे?
एक्चुअली हम अरोड़ा पंजाबी हैं, बनी होते हैं जनरली। तो जब मैं छोटा था, सेवन्थ एट्थ शायद सिक्स सेवन्थ स्टैंडर्ड में ही होऊंगा, तो मैं अपने डैड के साथ शॉप पे बैठता था।
ओके।
तो आ, ये चीज़ जो है ना, Entrepreneurship या बिजनेस वीकेंड से, वो बचपन से ही है। पापा के साथ शॉप पे बैठना, शॉप पे किस तरह से लोगों से लाइजनिंग की जाती है, वो डैड ने मुझे छोटी सी उम्र में सिखाया था। छोटी सी उम्र में सेल्समैन बन गया था because मेरे डैड ने, क्योंकि दुकान पे कोई लड़का नहीं होता था, तो I use to work that particular thing. तो पापा मुझे बोलते थे कि हाँ, मतलब वहाँ पे साफ़ सफाई भी वहीं करता था, पूरा साफ़ सफाई। जब पापा आते थे तो मेन गद्दी पे बैठते थे, उसके बाद पापा कहते थे कि ये लो, ये you know साबुन की टिकिया है, इसके इसको जाके you know बेच कर आओ, एक पेटी तीन सौ रुपये की है, जाओ ऑर्डर लेके आओ, है ना। और वो मुझे भेजते थे ताकि मैं समझूं, सीखूं किस तरह से लाइजनिंग होती है। उनको ये नहीं था कि मैं ऑर्डर लेके आऊँ, उनको ये था कि मैं सीखूं बाज़ार में जाके, because मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज़ बुक्स में नहीं सिखाई जा सकती, ये प्रैक्टिकली जब आप घुसते हो तो समझ में आती है। फॉर्चुनेटली जैसे मैं मार्केट में जाता था, कुछ तो मेरी क्यूटनेस छोटी सी, मतलब छोटा सा था तो कि अंकल ये पेटी तीन सौ रुपये की है, ले लो, तो I got lots of orders. तो वहाँ से बचपन से ही हमने किया है सेल्समैनशिप। और पापा ने मुझे बहुत अच्छे तरीके से समझाया और सिखाया किस तरह से बेचा, you know ख़रीदा और बेचा जाता है, बिजनेस का मतलब क्या होता है। लेकिन एक्चुअली अनफॉर्चुनेटली हमारी Education System इसको प्रमोट नहीं करती ज़्यादा। तो uh, पर मैं जब थर्ड ईयर में था, मुझे मूवीज़ देखने का बड़ा शौक था, इंजीनियरिंग की बात है। तो मूवीज़ में कोई और मूवी बची नहीं थी तो लास्ट में वो गुरु मूवी थी तो मुझे थोड़ा वो और वो तीन घंटे की मूवी थी। तो आ, मैंने उसको बोला कोई और मूवी है? कहता नहीं है गुरु बची है बाकी तो तुमने देख ली है। तो मैंने वो गुरु मूवी ली और मेरा मन नहीं था मैंने पहले कोई और मूवी लगाई उसको देखा फिर साढ़े बारह बज रहे थे रात को सोने का टाइम होता है जनरली तब मैंने वो मूवी लगाई और मैंने सोचा कि ऐसी टाइम पास होगा देखेंगे क्या होता है। बट एक्चुअली वो गुरु मूवी देखने के बाद मैं साढ़े चार बजे तक वो मैंने वो मूवी देखी बिल्कुल बिना इंटरप्शन के और उसके बाद मुझे नींद ही नहीं आई। And I was so crazy Guru Guru movie में क्या था कि वो अपने शेयर्स देते हैं कि आप दस दस रुपए के शेयर लो, मेरी कंपनी के हिस्सा बन जाओ, है ना, और मुझे बिज़नेस बनाने में मदद करो, आप भी मेरे हिस्सेदार बन जाओगे, पार्टनर बन जाओगे बिज़नेस में। तो अब वो सिनेरियो अलग था, धीरूभाई अंबानी जी का समय था और मैं जी रहा था 2000, ये बात है 2012 की, आई सॉरी 2008 या 9 की। तो काफ़ी सिनेरियो चेंज हो गया। उस टाइम पे मैं बाहर निकला, मैंने दस दस रुपए के शेयर छपवाए और लोगों को बांटना चालू कर दिया।
ओके।
<laughs> हालाँकि वो अनएथिकल था, बट मैंने ये किया गुरु मूवी को देखकर। तो बिजनेस ऐसा है मेरे रगों में बसा हुआ है कि यार मेरे को जॉब नहीं करनी, बिकॉज़ जॉब में क्या होता है ना, जॉब एक ऐसी मेंटेलिटी है जो आपको बांधती है, जो इस सोच के साथ आगे बढ़ती है कि इतने में इतना ही मिलेगा, वो जॉब में वो मेंटेलिटी आनी नहीं चाहिए और मैं उस तरह का मानुष ही नहीं हूँ।
करेक्ट।
तो Business Ideas स्टार्टिंग से ही थे। मैंने कॉलेज में भी अपना एक एक्स ग्लैमर नाम से मैगजीन शुरू करा था, वो फ्लॉप हो गया आइडिया। तो मैंने काफ़ी बार बिजनेसेस के लिए ट्राई किया है और मेरा मेंटेलिटी यही था कि यार मुझे खुद का कुछ करना है। फॉर्चुनेटली अब जाकर जब हम कॉन्कर वर्ल्ड कर रहे हैं तो मुझे लिटरली Start-Up करने का मौका मिला, इतनी अच्छी टीम है और अब अब हम लोग ग्रो कर रहे हैं।
ओके सर, मैं थोड़ा उस दस रुपये वाले शेयर्स पे आना चाहूँगा। <laughs> तो तो वो शेयर मतलब आपने कैसे क्या बनाया था और कैसे बेचा था उसको?
वो एक क्रेजी आइडिया है, मतलब मैंने देखा उसके बाद <coughs> जहाँ मैं रहता था उसके बैक साइड में एक प्रिंटिंग की शॉप थी। अब ऐसा थोड़ी हमें क्या पता गवर्नमेंट ऑथराइज होता है, ऐसे भी वे भी होती है, हमें क्या पता।
Okay okay.
मैंने सीधे गया, मेरी कंपनी का नाम एक्स ग्लैमर, उसके दस रुपये का शेयर है, आप पैसे मेरे शेयर ले लो, वो एक कूपन से करवाए थे, आप शेयर ले लो, बदले में मुझे रुपए दे दो, मैं कंपनी चलाऊँगा, मेरी मैं ग्लैमर मैगजीन वाली कंपनी।
कितने शेयर्स बेचे थे आपने वो?
बहुत मैंने एक्चुअली मैंने लोगों को भी इन्वॉल्व कर लिया कि आओ आओ, मतलब मेरे जो कॉलेज में जहाँ पढ़ता था तो वहाँ पे जितने भी मेरे फ्रेंड सर्किल था उनको भी इन्वाइट कर लिया कि ये देखो ये क्रेजी आइडिया मैंने गुरु मूवी में देखा है। बाद में समझ में आया बिल्कुल ही अनएथिकल है, बट उससे हमने ऑलमोस्ट पंद्रह हज़ार रुपये इकट्ठे कर लिए थे अपने बिजनेस के लिए।
वाह। तो फिर वो मतलब आपने कभी शुरू किया वो मैगजीन?
हम्म वो फ्लॉप हो गया था एक्चुअली, वो पूरा ही अनएथिकल था। आइडिया आइडिया अच्छा था, मैगजीन का आइडिया अच्छा था, बट वो शेयर वाला आइडिया अनएथिकल था, हमें इतना पता नहीं था। और उसके बाद वो business actually actually business is all about मतलब पैसा होना चाहिए और वो आइडिया वो चल नहीं पाया था उस टाइम पे, तो मैंने बंद कर दिया था उस। और एक्चुअली बहुत सारे इंटरव्यूज़ हुए हैं, लेकिन ये चीज़ मैंने कभी कहीं भी शेयर नहीं की है जो अभी मैंने इस वीडियो में शेयर की है।
सर एक्चुअली गुरु मूवी के बारे में जब आप बात कर रहे थे, वो मूवी एक्चुअली मेरा one of the favourite movie है। मतलब startups वगैरह, बिजनेस वगैरह, इन सब चीज़ों में मैं बचपन से ही बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड था। तो जब से मैंने गुरु मूवी देखा है, मैंने आई इवन डोंट रिमेंबर कि मैंने वो कितनी बार देखी है, और जब भी मैं देखता हूँ एक अलग सा Motivation अंदर आ जाता है। तो गाइस जिन्होंने भी अगर ये गुरु मूवी नहीं देखा है तो एक बार ज़रूर देखना। इवन सर का भी फेवरेट है और मेरा भी फेवरेट है। जो भी बिजनेस रिलेटेड कोई चीज़ करना चाहते हैं अपने करियर में, उनके लिए ये एक सीख है जहाँ से आप कैसे एक छोटी सी चीज़ से भी एक बड़ा बिजनेस बना सकते हो।
इनफैक्ट मैं इसमें एक चीज़ ऐड करता हूँ, इंडिया में Start-Up कल्चर लाने वाले ही धीरूभाई अंबानी थे।
बिल्कुल।
आज रिलायंस इतना बड़ा है, इतना प्रोग्रेस कर रहा है और रिलायंस की वजह से बहुत सारे Start-Up बिजनेसेस आए हैं, तो उसके पीछे कहीं ना कहीं वजह धीरूभाई अंबानी जी है।
बिल्कुल। और यहाँ पे और एक चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा कि जैसे आपने बोला कि रिलायंस की वजह से बहुत सारे startups आए हैं, इवन मैं भी जो मेरा भी जो जर्नी स्टार्ट हुआ था वो जियो के आने के बाद ही हुआ था। तो ऐसे बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं, बहुत सारे ऐसे startups हैं कि जो इंटरनेट मार्केट चेंज हुआ हमारे इंडिया में, उसके बाद बहुत सारे बिजनेसेस आए, बहुत सारे यूट्यूबर्स आए, बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स मार्केट में आए। तो या ऑब्वियसली वो एक बहुत बड़ा चेंज था। तो सर पहले जो बिजनेसेस वगैरह होते थे, मतलब अगर हम लोग 20-25 साल पहले अगर जाए तो उस टाइम पे जो बिजनेसेस होते थे मार्केट में वो पूरे के पूरे ट्रेडिशनल बेसिस पे चलते थे। तो उसके लिए बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें आपको लगती थी। पहले तो आपको ऑफिस लगता था, उसके बाद आपके पास बहुत सारा इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, कॉन्टैक्ट्स होने चाहिए, बहुत सारा नॉलेज भी होना चाहिए उस टाइम पे आपके पास। बट अभी ये जो सिनेरियो है ये कम्प्लीटली चेंज हो चुका है। मतलब मैं कुछ ऐसे लोगों को जानता हूँ जो अपना बिजनेस उन्होंने स्टार्ट किया है सिर्फ और एक, सिर्फ और सिर्फ एक मोबाइल से, मोबाइल हो या फिर एक कंप्यूटर हो, उससे वो खुद का बिजनेस बना रहे हैं और मल्टी मिलियन, इवन कुछ ऐसे बिजनेसेस हैं मार्केट में कि जो करोड़ों अरबों रुपए तक पहुंच चुके हैं। ठीक है, तो आपका क्या ओपिनियन है ये जो अभी नया Start-Up का एरा आ चुका है मार्केट में, उसके regarding what what's your opinion और लोगों के पास क्या-क्या अपॉर्चुनिटी है?
मेरे ख्याल से ना इंडिया में बेस्ट टाइम चल रहा है Start-Up के लिए। 2020 2030 का जो डिकेड होगा, अगर आप इसमें अपना Start-Up आइडिया लेकर आ रहे हैं, एक तो सबसे बड़ी प्लस पॉइंट ये है कि जो बहुत सारे एंजल इन्वेस्टर्स और वीसीज, स्पेशली एंजल इन्वेस्टर्स, और आजकल एंजल इन्वेस्टर्स में ऐसा नहीं कि एक पर्टिकुलर टैग के साथ ही एंजल इन्वेस्टर है, आजकल जो आम आदमी है जिसके पास सेविंग्स हैं वो भी जानता है इस चीज़ को कि इस इन्वेस्टमेंट में मुझे मल्टीपल रिटर्न्स मिल सकते हैं, वो सारे लोग एंजल इन्वेस्टर बन गए। तो आप अगर अगर आपके पास एक बहुत अच्छा आइडिया है, आपको लगता है कि स्केलेबल है, इन दैट केस ये डिकेड है ना बेसिकली आपको बहुत फेवर कर सकता है। सो ये बेस्ट टाइम है Start-Up स्टार्ट करने का इंडिया में।
क्योंकि वो ट्रेडिशनल पाथ सब खत्म हो गए हैं। आज बहुत फेवर फेवर इनफैक्ट गवर्नमेंट खुद फेवर कर रही है Start-Up इंडिया के जो मुहिम चल रही है। तो आप स्टार्ट करिए अगर आपको उसको आइडिया है तो।
सो, Sir आपको क्या लगता है कि कौन से ऐसे सेक्टर है जिसके ऊपर हमें फोकस करना चाहिए एज अ Startup एंटरप्रेन्योर और उसके ऊपर काम करना चाहिए लोगों को जो फ्यूचर में बहुत ज़्यादा बूम हो, होंगे ऐसा आपको लगता है?
ई लर्निंग प्लेटफॉर्म मुझे लगता है वो सबसे uh, सही सिनेरियो है Start-Up के लिए। एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पे कोरोना के टाइम पे सबसे ज़्यादा अगर किसी ने ग्रोथ देखी है तो वो ई लर्निंग सेक्टर ने देखी है। जैसे कि इसी टाइम पे वेदांतु, अनअकैडमी, बैजूस बैजूस तो आप देखिए कहाँ तक पहुँच गया है ना। सो एग्जैक्टली बहुत बड़ी चीज़ है ये।
ऑलमोस्ट 15 बिलियन डॉलर्स का वैल्यूएशन।
सो, अगर आप अपना कुछ करना चाहते हैं तो ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में कर सकते हैं। दूसरा आ, क्योंकि लोग आज का सिनेरियो जिस हिसाब से दिख रहा है, कोरोना कोरोना के बाद पता नहीं कोई और वायरस आ जाए फिर हमें घर बैठना पड़े, तो आप ऐसे सेक्टर को चुनो जिसकी कंजप्शन हो, लोग घर पे भी उसे कंज्यूम करने को मजबूर हों। ऐसे किसी सेक्टर को पकड़ोगे डेफिनेटली ओटीटी प्लेटफॉर्म उसमें आता है। जैसे अपनी रिसेंट अभी न्यूज़ है अभी आजकल की, शाहरुख खान ने खुद का ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च कर दिया है ना। सो लोगों को एंटरटेनमेंट तो चाहिए ही चाहिए। सो इन that case अगर आप उसी उसी you know side में अगर कोई बिजनेस सोचते हो तो डेफिनेटली वो सक्सेसफुल होगा। आज नहीं तो कल उसका फल ज़रूर मिलेगा।
सो, जैसे कि अभी सर हम लोग बात कर रहे थे कि एडटेक Start-Up के बारे में, तो अभी रिसेंटली आपने भी अपना खुद का एक एडटेक Start-Up स्टार्ट किया है, तो आप कैसे इस फील्ड में आ गए और इसके पीछे क्या Motivation था आपका?
बेसिकली बाय हार्ट ही मैं एक टीचर हूँ। 2009 जब मैंने इंजीनियरिंग अपना ख़त्म किया था, उसके बाद मैं इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट पढ़ाता था, पर वो फिजिकल क्लासेस में पढ़ाता था। तब इसी ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म इतने फेमस नहीं थे। उसके बाद uh, जब मैं 2014 की बात है, जब मैं सूरत आया और जब मैंने केमिस्ट्री पढ़ाना शुरू किया और जब लोगों ने कहा कि आप अच्छा केमिस्ट्री पढ़ाते हो, आप यूट्यूब पे वीडियोस क्यों नहीं डालते हो, तो मेरा पहला एंट्री था ऑनलाइन में कि मैंने केमिस्ट्री के वीडियोस रिकॉर्ड किए और उसे यूट्यूब पे डालना स्टार्ट किया, जिससे ऑनलाइन बच्चे फैसिलिटेट हुए कि चलो केमिस्ट्री के लेक्चर्स अवेलेबल हैं, और वो काफ़ी ज़्यादा फेमस हो, हो गए थे 2016 में। उसके बाद मैं अनअकैडमी के साथ जुड़ा। अनअकैडमी में मैं उनके one of the first five educators में से एक था और ऑलमोस्ट uh, दो साल तक मैं टॉप एजुकेटर रहा। उसके बाद मैं वेदांतु में आया, which is an edtech company right now. ये जो अनअकैडमी और वेदांतु की मैं बात कर रहा हूँ वो इंडिया में टॉप थ्री ई लर्निंग प्लेटफॉर्म्स हैं, बैजूज, अनअकैडमी एंड वेदांतु। तो यहाँ का कल्चर मैंने देखा। बेंगलोर में मैं तीन साल रहा और वेदांतु का कल्चर मैंने अच्छे से देखा। एडटेक एडटेक कंपनी को मैंने ग्रूम होते देखा, मैंने वेदांतु को अपने सामने यूनिकॉर्न बनते देखा। तो मुझे समझ में आया कि ये कंपनी जहाँ 800 CR से ये 7000 CR तक पहुँच गई, सो यूनिकॉर्न बन गई। सो ये मेरे सामने हुआ है। तो इतना गजब का ज़बरदस्त ग्रोथ था इसका। तो मुझे लगा कि कोरोना में सिर्फ दो साल में कोई कंपनी यूनिकॉर्न बन सकती है, तो डेफिनेटली ई लर्निंग प्लेटफॉर्म और future future it's all about future. अगर आप फ्यूचर को प्रेडिक्ट कर सकते हो तो आप कुछ भी किसी भी चीज़ में सक्सेसफुल हो सकते हो। तो मेरा पर्सनल परसेप्शन है ये कि आगे आने वाला समय जो ई लर्निंग प्लेटफॉर्म्स का है, इस वजह से, और मुझे लगा कि मुझे ई लर्निंग प्लेटफॉर्म को ही बनाना है, तो हमने आ, क्योंकि सब लोग ट्रेडिशनल एजुकेशन को ई लर्निंग में कन्वर्ट करने में लगे हुए हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आज के बच्चों को, देखिए सिंपल सी बात है, जेई और नीट के एग्जाम्स, जैसे हम साइंस की बात करें सबसे बड़े एग्जाम्स हैं, लेकिन उसमें अगर आप नीट एग्जाम की बात करो 16 लाख के करीब बच्चे, 15 से 16 लाख बच्चे you know form भरते हैं, लेकिन सीट्स कितनी? 80,000। तो इसका मतलब क्या हुआ, ऑलमोस्ट आप सोचिए कि इतने 90 95% बच्चे बिना सिलेक्शन के रह जाते हैं। उनमें से बहुत सारे बच्चे डिप्रेशन में चले जाते हैं, मे बी हो सकता है कई बच्चे सुसाइड करने की कोशिश करते हैं, अपनी फील्ड चेंज कर लेते हैं, समझ में नहीं आता क्या करें। इन दैट केस अगर हमारा Education System ये कहता है कि आपके लिए साइंस, मैथ या फिर फिजिक्स व्हाटएवर ये कंपलसरी है, तो स्किल कंपलसरी क्यों नहीं हो सकती? तो एक थॉट प्रोसेस के साथ मैं आया हूँ ताकि हम लोग स्किल को कंपलसरी करवाएं। हम लोग चाहते हैं कि हर एक बच्चा अगर मैथ पढ़ रहा है, फिजिक्स पढ़ रहा है, केमिस्ट्री पढ़ रहा है, ये सब चीज़ें तो पढ़ ही रहा है, साथ ही साथ उसको स्किल स्किल के लिए भी मैंडेटरी किया जाए स्कूल एजुकेशन में, ताकि वो एक स्किल में महारत हासिल करे। टेंथ में वो एक नॉर्मल बेसिक स्किल सीखे, ट्वेल्थ में उसे प्रो लेवल पे लेके जाए और उससे कमाने की कोशिश भी करे, ताकि ताकि जब वो जेई और नीट एग्जाम में सेलेक्ट ना हो, इन दैट केस उसको अपने आप पे भरोसा हो कि मैं पैसा तो कमा ही लूंगा क्योंकि मैंने वो स्किल सीखी है। तो इस वजह से मैंने सोचा कि ई लर्निंग प्लेटफॉर्म भी मुझे क्रिएट करना है और एक गैप दिखता है यहाँ पर, क्योंकि हमारी इंडस्ट्री भी कहती है, अगर अगर आप बिजनेसेस या इंडस्ट्री इंडस्ट्रियलिस्ट से बात करेंगे, वहाँ के एचआर से बात करेंगे, तो कहेंगे कि जॉब्स की कमी नहीं है इंडिया में, लेकिन जो कैंडिडेट्स हैं वो स्किल्ड नहीं है। तो there is there is a gap. Industry की रिक्वायरमेंट कुछ और है और हमारे बच्चों के पास वो है ही नहीं। अगर वो गैप हम लोग फुलफिल कर दें और वो ई लर्निंग प्लेटफॉर्म के थ्रू फुलफिल कर दें, तो इससे अच्छा क्या हो सकता है। तो इस वजह से Start-Up को मैंने स्टार्ट किया था।
और सर इसी क्वेश्चन टॉपिक को मैं थोड़ा एक्सटेंड करना चाहता हूँ कि आप एजुकेशन फील्ड में बहुत टाइम से हो एंड एवरीबडी इज़ अवेयर कि हमारा जो Education System में ये फ्लॉज है, ठीक है, हम इसको फ्लॉज ही बोल सकते हैं कि एक्चुअल मतलब जो प्रैक्टिकल नॉलेज होना चाहिए, जो स्किल बेस्ड नॉलेज होना चाहिए, वो नहीं दे रहा है। इसके अलावा हम लोग हिस्ट, मतलब हिस्ट्री तो ठीक है, बट ऐसी कुछ चीज़ें पढ़ रहे हैं जो हम एक्चुअल लाइफ में कहीं पे यूज़ नहीं करते हैं। सो गवर्नमेंट इन सब चीज़ों पे एक्शन क्यों नहीं लेता है, हमारा सिस्टम चेंज क्यों नहीं होता है?
एक्चुअली मैं करेक्ट करना चाहूँगा इसमें कि अब जो गवर्नमेंट है वो इस चीज़ को समझ भी रही है और उसमें करेक्शंस आ भी रहे हैं। इनफैक्ट मैं आपको बताता हूँ कि आज से पंद्रह अगर पंद्रह दस पंद्रह साल पहले देखोगे ना, Start-Up करना इतना आसान नहीं था।
आज के टाइम पे तो फिर भी रूल्स बड़े सॉफ्टन कर दिए हैं गवर्नमेंट ने। आप Start-Up पे इतने ज़्यादा लीगैलिटीज़ नहीं है, ठीक है, बहुत बहुत ईजी टू गो हो गया है। ऐसे Education System में धीरे धीरे चेंज आ रहा है, लोग समझ रहे हैं। इनफैक्ट बहुत सारे स्टेट्स हैं जहां पर स्किल पे, Start-Up पे, बिजनेसेस पे फोकस किया जा रहा है, जो अच्छी बात है। हाँ, स्पीड थोड़ी कम है, उसके लिए हमेशा हमारी शिकायत रहेगी, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आ, शिकायतों से ज़्यादा हम यूथ को जो अच्छा काम हो रहा है उसे अप्रिशिएट भी करना चाहिए ताकि और अच्छा काम हो सके। तो ये अप्रिशिएबल है और ऐसा नहीं गवर्नमेंट नहीं कर रही, गवर्नमेंट बहुत सारे काम कर रही है। इनफैक्ट जब मैं स्किल में घुसा हूँ तो मुझे पता लगा कि गवर्नमेंट स्पेशली स्किल इंडिया के लिए या फिर हमारे यूथ को स्किलफुल बनाने के लिए फंड्स एलोकेट करती है स्टेट को।
ओके।
स्टेट के पास फंड है लेकिन वो सही डायरेक्शन में यूज़ नहीं हो पाते, बस इतनी सी प्रॉब्लम है। तो इसका इसका मतलब साफ है कि कर तो बहुत कुछ रहे हैं, लेकिन नीचे पाइपलाइन तक आने में थोड़ा समय लग रहा है, पहले से बेहतर है, पर ये कह सकता हूँ।
सर, जैसे कि अभी हम लोग बात कर रहे हैं कि स्टूडेंट्स के एजुकेशन के बारे में, उनको उनको स्किल बेस्ड होना चाहिए, तो कहीं ना कहीं पे ऐसा भी एक टॉपिक हमारे Education System में ऐड करना चाहिए कि बच्चों को बचपन से बिजनेस सिखाना चाहिए। बहुत बार आ, मैंने आपका भी ये बात सुना है और बहुत सारे लोगों से भी ऐसा सुना है कि फॉरेन में जो होता है वो लोगों को 10 साल तक, इवन जापान में I guess मैंने सुना था कि जापान में 10 साल तक बच्चों को कोई एग्ज़ाम नहीं देना पड़ता है। उनको पहले सिखाता है कि मतलब बात कैसे करते हैं, लोगों से बिहेव कैसे करते हैं, बेसिक चीज़ें जो एक सोसाइटी में हमें बेटर इंसान बनने के लिए चाहिए वो होनी चाहिए। तो ऐसा हम लोग हमारे Education System में ऐसी कुछ चीज़ें ला सकते हैं कि जो बच्चों को बचपन से एक बिजनेस माइंड डेवलप करने के लिए हेल्प कर सके, ताकि जब वो एक्चुअल मार्केट में जाए तो वो सिर्फ जॉब सीकर्स ना रहे, वो खुद के दिमाग से कुछ ऐसा Start-Up आइडिया निकाले या फिर खुद ऐसी कोई चीज़ करे जिसकी जिसकी वजह से लोगों को जॉब मिले और सोसाइटी के कुछ प्रॉब्लम्स वो सॉल्व कर सके उनके startups के थ्रू, उनके बिजनेसेस के थ्रू।
इसके लिए मैं स्टेटमेंट ऐड करता हूँ। हमने जब स्किल बेस्ड ये कोर्सेज कोर्सेज के लिए हमारी जो ऐप लॉन्च की है, कॉन्कर ऐप, इसमें एक आइडिया और है। एक्चुअली हम चाहते हैं कि हम जितने भी स्किल स्किल बेस्ड कोर्सेज हैं वो सारे हमारी ऐप पर हों, लेकिन हमारे ना एक चार हमारे फेवरेट कोर्सेज हैं जिसको हम हीरो कोर्सेज बोलते हैं, उसमें एक कोर्स ये भी है। एक्चुअली अगर आपने नाम सुना हो वाइडेट जूनियर, ये कंपनी करण बजाज फाउंडेड कंपनी है जिसे बैजू ने एक्वायर किया है। तो करण बजाज ये आइडिया लेकर आए कि मैं बच्चों को कोडिंग सिखाऊंगा, बच्चों को कोडिंग सिखाऊंगा, है ना। आ, पता नहीं कितना आइडिया एक्सेप्टेबल था, लेकिन इवेंचुअली बहुत अच्छा काम कर गया है Business Ideas. अब जब करण बजाज ये कहते हैं बच्चों को कोडिंग सिखाऊंगा, हम कहते हैं हम बच्चों को इन्वेस्टमेंट और Money Management सिखाएंगे, जो कि स्कूल्स में नहीं सिखाई जाती। स्कूल में हर तरह की चीजें सिखाई जाती है बट Money Management नहीं सिखाया जाता। अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि आपने अपना पैन कार्ड कब बनवाया था, if I ask,
जब मैं अठारह साल का हूँ।
अठारह साल का ना, that's that's really crazy you know. मैंने अपना पैन कार्ड कब बनवाया था? अठारह साल का हुआ था तब नहीं बनवाया था। जब मेरे कॉलेज में एक्चुअली you know company आने वाली थी और रिक्रूटमेंट के लिए, तब मैंने जाकर पैन कार्ड बनवाया।
और ऐसे बहुत से ऐसे बच्चे हैं, इनफैक्ट Money Management किसे कहते हैं और इन्वेस्टमेंट किसे कहते हैं उनको नहीं पता होता अनलेस अनटिल जब तक उनके अकाउंट में एक सैलरी नहीं आ जाती। उनको पता ही नहीं है कि जब सैलरी आए तो उसका मुझे करना क्या है, उसको Money Management बोलते हैं और वो सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है। और मुझे अफसोस होता है, मैं पिछले तीन साल से इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं शेयर मार्केट में। जब मेरा, मैंने जब स्टार्ट किया था, और वो कहानी बड़ी गजब है, जब मैंने स्टार्ट किया था तो मैंने आ, किसी के कहने पर स्टार्ट किया और उसने बोला, उस टाइम पे 2019 की बात है, जब मैंने जीरोधा में अकाउंट खोला अपना डीमेट अकाउंट, और उसके बाद किसी ने बोला कि येस बैंक जो है एटी रुपीज पे पहुंच गया है, वी हैव टू बाय, और वो चार सौ रुपए से गिरकर अस्सी रुपए पर आया था, मैंने खरीद लिया। और मेरी जितनी भी पोर्टफोलियो था उसमें नाइंटी परसेंट येस बैंक था, और वो अस्सी रुपए से गिरकर आज तेरह रुपए पर आ गया। <laughs> और मतलब वो जब मैंने शुरू किया तो मुझे इतना नुकसान हुआ, बट अब वहां पर मेरे साथ मेरा एक दोस्त भी था और हम दोनों ने साथ ही शुरू किया था, उसे भी भयंकर नुकसान हुआ, तो उसने छोड़ दिया कहकर कि भैया मेरे तो बस की बात है नहीं। लेकिन मैंने क्या किया, मैंने ये किया कि मैंने कहा देखो हम बनिए के बेटे हैं, लॉस में कोई चीज नहीं छोड़ेंगे, पहले सीखेंगे गलतियां कहां हुई। और इस गेम को मैंने सीखा। सीखने के बाद आज मैं आपको बताता हूं मेरा पोर्टफोलियो इतना बड़ा है और उसमें मैं आपको बताता हूं मेरी मेरी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितनी है। मेरी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आज के टाइम पे 40 परसेंट है, चालीस प्रतिशत की रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है, जो कि नॉर्मली होती ही नहीं है। मैंने सारे शेयर मार्केट के छोटी छोटी बारीकियां सीखी और आज मुझे अफसोस भी होता है कि इतनी फास्ट ग्रोथ ना तो आपको कोई एफडी देती है, ना कोई आरडी देती है, ना किसी और तरह का इन्वेस्टमेंट में रिटर्न इतना खास मिलता है। शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करके इतना रिटर्न आप लॉन्ग टर्म में निकाल सकते हो। काश मुझे ये चीज कॉलेज टाइम पे या स्कूल टाइम पे बता दी होती, अठारह का होते अगर मुझे पता लग गया होता कि ऐसा सब कुछ भी होता है तो शायद आज मैं मल्टी मिलियनेयर बन गया होता। तो Money Management बहुत ज्यादा जरूरी है। जो आपका सैलरी आ रहा है आपके अकाउंट में उसका ten percent you have to invest. और ये पता नहीं बुक्स में शामिल कब होगा, अगर होता है तो गवर्नमेंट अप्रिशिएबल है, आपको करना चाहिए, नहीं तो हम ये काम करेंगे। हमारी ऐप में आप बहुत जल्दी कोर्स देखोगे how to manage your money, और ये स्पेशली बच्चों के लिए है।
राइट। सर अभी थोड़ा हम लोग वापस Start-Up के ऊपर आ जाते हैं कि अगर कोई भी Start-Up करना है तो वो इतना इजी है नहीं, ठीक है, बिकॉज स्टार्टिंग से लेके मतलब क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं कि यार ये कैसे करना है, वो कैसे करना है, प्रॉब्लम्स, पैसा या फिर रिसोर्सेस, ये सब प्रॉब्लम्स होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म
तो I am sure आपके लाइफ में भी जब आपने Start-Up में एंट्री ली तो उस टाइम पे मल्टीपल प्रॉब्लम्स आए होंगे, तो ऐसे क्या प्रॉब्लम्स नहीं कहेंगे हम लोग इसको, विल कॉल इट चैलेंजेस, तो ऐसे क्या चैलेंजेस थे और आपने उसको कैसे रिजॉल्व किया?
हम्म। हम्म।
कोई ऐसी स्टोरीज है तो वो भी ऐड करिए प्लीज।
डेफिनेटली।
देखो, सबसे पहले ना अगर आपको Start-Up शुरू करना है तो आपको देखना पड़ेगा आप, आपके आसपास कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है जिसको आप सोल्व कर सकते हो। ये बात बड़ी कॉमन है, अगर कोई Start-Up के ऊपर लेक्चर दे रहा होगा तो सबसे पहले वो यही बोलेगा, ठीक है, आपके पास ऐसी कौन सी प्रॉब्लम है जिसको आप सोल्व कर सकते हो। दूसरा, क्या जो आप सॉल्यूशन लेके आ रहे हो, जिस भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेके आ रहे हो, वो यूनिवर्सल है, वो स्केलेबल है, उसकी ऑडियंस कितनी है। ये दो बातों का ध्यान बेहद जरूरी है आपको। उसको बिजनेस आइडिया में कैसे कन्वर्ट करोगे, पैसा कैसे कमाओगे, बिजनेस मॉडल कैसे बनाओगे, ये सारी चीजें बहुत ज्यादा जरूरी है अगर आप किसी Start-Up में एंटर हो रहे हो तो। तो ये चीजें मुझे पहले से क्लियर थी, मुझे पता था कि मैं बार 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 हम लोग सुनते थे हमेशा, मैं जब भी किसी बिजनेस वाले बंदे से बात करता था, यार इंडिया में यूथ बहुत है लेकिन स्किलफुल यूथ नहीं है। आज यूथ रो रहा है कि हमारे पास जॉब नहीं है और इंडस्ट्रीज रो रही है कि हमारे पास हमारा जॉब है, हम देना चाहते हैं, लेकिन स्किलफुल यूथ ही नहीं है। तो देयर इज अ गैप. मैंने वो गैप ढूंढा और उसके बाद मुझे समझ में आया, और ई लर्निंग प्लेटफॉर्म बूम पे चल रहा है, तो मुझे समझ में आया कि स्किल बेस्ड कोर्सेज हम लोग ई लर्निंग प्लेटफॉर्म के थ्रू दे सकते हैं और साथ में जॉब अपॉर्चुनिटीज भी प्रोवाइड कर सकते हैं। यही काम हम लोग कॉन्कर ऐप के थ्रू कर रहे हैं। तो मैं फॉर्चुनेट इनफ था कि मेरे साथ इतने ज्यादा चैलेंजेस नहीं आए पहले, क्योंकि मैं एक यूट्यूबर हूं ऑलरेडी। एक न्यू सबसे बड़ा चैलेंज आता है किसी नेटवर्क के साथ, किसी Start-Up के साथ, वो आता है नेटवर्क। बेसिकली आप अपना जो प्रोडक्ट तैयार किए वो बेचे, बेचोगे किसको? मेरे साथ वो प्रॉब्लम नहीं थी because I have a network, almost 25 million followers हैं। जब मैंने अपना ये ए टू ऐप स्टार्ट किया था, जो कि बाद में कॉन्कर ऐप हो गया, इसमें मैंने जो पहला कोर्स लॉन्च किया था यूट्यूब मास्टरी कोर्स, मुझे इतना गजब रिस्पॉन्स मिला कि मतलब स्टार्ट भी नहीं किया था उससे पहले मेरे पास 6000 रजिस्ट्रेशन थे, प्री रजिस्ट्रेशन। मैंने कुछ नहीं किया था, प्री रजिस्ट्रेशन, इतना अच्छा इमेंस रिस्पॉन्स मिला। तो फॉर्चुनेटली ये बहुत अच्छा रिस्पॉन्स था। लेकिन आगे के चैलेंजेस बताता हूं। शुरुआत बहुत अच्छी थी, हमने डिलीवर भी बहुत अच्छा किया, बट वहां पर एक चैलेंज ये था कि क्या मैं सारे स्किल सिखा सकता हूं? नहीं। मैं कितने स्किल जानता हूं? 1 2 3 4, इससे ज्यादा क्या बताऊंगा। तो वहां पर मैंने सोचा कि पहले तो ए टू ऐप जो मुझसे एसोसिएटेड है उसका नाम बदलना जरूरी है। दूसरा, ऐसे लोगों को लाना जरूरी है जो कि वाकई में स्किल रखते हैं अलग-अलग तरह की, ताकि एक प्लेटफॉर्म ऐसा क्रिएट किया जा सके जहां पर creator या फिर इन्फ्लुएंसर या फिर ऐसे लोग जिनको कोई स्किल आती है वो सिखा सके, उनको इन्वाइट किया जा सके और वो सिखा सके। तो ए टू ऐप का नाम चेंज किया, उसे कॉन्कर ऐप में बदला। तो और एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो आप लोग भी फेस करोगे, जो मेरे साथ भी है, that is firing and hiring. Okay, specially अगर कोई you know जबरदस्त बिजनेस आपको क्रिएट करना है या Start-Up क्रिएट करना है, सबसे बड़ी जरूरत आपको टीम की है, एक अच्छी टीम की। अगर आप एक अच्छी टीम बना लेते हो तो आप डेफिनेटली आपको वो टीम ही सक्सेसफुल बना देगी। So it's all about team effort. और वहां पर आती है सबसे बड़ी दिक्कत, हायरिंग में समय लगता है। एक ऐसा मैन पावर, एक ऐसा रिसोर्स को हायर करने में बहुत समय लगता है। पहले तो ढूंढेंगे, उसके बाद लाइजनिंग होगी, वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है और वो आज भी हम लोग फेस करते हैं बाय द वे, अच्छी मैन पावर। और आज के यूथ के साथ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, उन्हें इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए।
और मैं एक चीज यहाँ पर मैसेज देना चाहता हूँ जितने भी लोग हैं, मैं आपको बताता हूँ, आप लोग एक बात याद रखिएगा, जितना भी यूथ है जो कि जॉब के लिए जा रहा है, जॉब्स बहुत हैं, और आप जॉब में एक बात याद रखिएगा, इनिशियली भले ही आपके काम के लिए आपको पैसा मिले, इवेंचुअली आपकी शिद्दत के लिए आपको पैसा ज्यादा मिलता है। शिद्दत का मतलब समझाता हूं, आपकी honesty towards that business, towards that startup, समझ रहे हैं आप, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप, आप कितना लोयल हैं जिस, जिसके, जिसके साथ आप काम कर रहे हैं, वो इवेंचुअली वो बहुत मैटर करता है। और अगर आप लोयल हैं तो बिलीव मी, आपको फ्यूचर में 80% आपकी लॉयलिटी का पैसा मिलेगा, 20% आपके वर्क का पैसा मिलेगा। और ये जानना बेहद जरूरी है सारे यूथ को, अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं सो बी लॉयल, क्योंकि यहाँ पर प्रॉब्लम पता है क्या होती है, एक बार आपके टैलेंट के बलबूते पर किसी ने जॉब दे दी, उसके बाद कोई दूसरा आता है, दो रुपए ज्यादा देता है, वो स्विच कर लेते हैं। ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। और अगर आप वहाँ पर देखिए, एक बात, एक स्टेटमेंट हमेशा याद रखनी चाहिए, पैसा पावरफुल है, लेकिन कभी कभार पैसे को, इतनी पावरफुल चीज को मना करना वो ज्यादा पावरफुल है, वो ज्यादा पावरफुल है। और उससे आप पावरफुल बनते हो, क्योंकि आप इतनी पावरफुल चीज को मना कर रहे हो और उससे आपकी औकात बढ़ती है। सो आप वहाँ पर बिक मत जाओ अगर कोई ऑफर देता है तो याद रखो कि जब आपके पास कुछ नहीं था तो उसने आपको मौका दिया था। ये बहुत बहुत ज्यादा जरूरी मैसेज है जो कि मैं you know specially जो Start-Up करते हैं अपनी टीम को ये मैसेज जरूर दें, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि टीम बिल्ड होगी तभी तो बिजनेस आगे बढ़ेगा और टीम को समझना पड़ेगा कि वाकई में उनकी कद्र कहाँ है और किस चीज के लिए है।
राइट सर, अभी हम लोग टीम के बारे में बात कर ही रहे हैं, तो अभी मैं भी खुद का एक Start-Up रन करता हूँ, तो वहाँ पे मैं टीम के बारे में बहुत ज़्यादा चैलेंजेस फेस करता हूँ। और uh, मैंने Start-Up स्टार्ट किया था जब जस्ट टाइम पे मेरा यूट्यूब भी मतलब ठीक ठाक चल रहा था, तो मैं एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ा हुआ था, रोट्रैक्ट करके एक ऑर्गेनाइजेशन था। तो उस ऑर्गेनाइजेशन से मुझे कुछ लोग मिल गए जो मेरे साथ काम करना स्टार्ट किया उन्होंने, और उसके बाद धीरे धीरे टीम बढ़ता गया। बट अकॉर्डिंग टू यू, जो लोग यूट्यूबर नहीं हैं या फिर जिनके पास ऑलरेडी कोई चीज़ नहीं है बट उनके पास बिजनेस आइडिया अच्छा है, तो वो अपना टीम कैसे बना सकते हैं?
देखिए, इट्स ऑल अबाउट कोई आपके, आपके फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी के साथ मैच करता है कि नहीं। टीम बनाने से पहले अगर आप Start-Up शुरू कर रहे हैं, आप, आपको एक फाउंडर की ज़रूरत है, आप, आपके एक साथी की ज़रूरत है, वो ढूंढिए पहले, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपके घर से भी हो सकता है, बट फ्रिक्वेंसी मैच होनी चाहिए। और सबसे अच्छा तरीका है मैन पावर को ढूँढने का, अच्छी स्किल्ड मैन पावर को ढूँढने का, लिंक्डइन। आप लिंक्डइन पे अपना एक अच्छा प्रोफाइल बनाइए, एक दमदार प्रोफाइल होना चाहिए, और वहां लिंक्डइन के सर्च इंजन में जाके ढूंढिए, आपको बहुत लोग मिलेंगे।
वहाँ पर लोगों से बात करिए, वो है एक सही तरीका मैन पावर को ढूँढने का और टीम बनाने का मेरे ख्याल से। और फिर जैसे आपकी टीम बड़ी हो जाती है तब तो देखो अगर आपका बिजनेस बड़ा हो जाएगा तब तो बहुत सारे एजेंसीज आ जाएंगी आपको हेल्प करने के लिए, लेकिन इनिशियल फेज में आपके पास इन्वेस्टमेंट के लिए इतना पैसा नहीं होता, तो वहाँ पे लिंक्डइन जो है ना, ये आपके रिलेशनशिप और आपकी टीम दोनों बिल्ड कर सकता है। तो मैं एक शॉर्टकट आंसर दे रहा हूँ आपको, दैट्स इट.
बिल्कुल, I completely agree with this point और बहुत सारे Start-Up ये चीज़ फॉलो करते हैं। सो, जैसे कि अभी आपने बताया कि टीम हायर करना कितना मुश्किल है या फिर क्या क्या वेज है यहाँ पे जैसे कि हम टीम हायर कर सकते हैं, बट उस टीम को मैनेज करना, उस टीम को प्रॉपरली उस टीम से काम करवाना, ये भी तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसके लिए एक डिसिप्लिन होना चाहिए, एक प्रोसेस होना चाहिए उस टीम को कंप्लीटली मैनेज करने के लिए।
बहुत इंपॉर्टेंट।
बिकॉज बहुत बार क्या होता है, अगर वहाँ पे मल्टीपल लोग आ जाते हैं ना, तो हम लोग भूल जाते हैं कि यार कौन क्या काम कर रहा है या फिर किसको हमने क्या टास्क दिया हुआ है। तो वहाँ पे एक ट्री डायग्राम बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वो एक प्रोसेस का, एक डिसिप्लिन प्रोसेस का इंपॉर्टेंस क्या है startups में?
देखिए मेरे साथ जो चैलेंज आए थे ना शुरू में, क्या होता है, ये मेरा जिस फ्लैट में अभी शूटिंग हो रहा है यही मेरा ऑफिस था। तो पहले तो मेरे मेरे साथ तो ये प्रॉब्लम थी कि कोई इस ऑफिस में काम करने को तैयार नहीं था, क्योंकि ऑफिस जैसा लगता नहीं है, रेजिडेंशियल एरिया है। तो इनिशियली मैं तो ये सोच रहा था कि कोई आ जाए मेरे साथ काम करने तो काम तो मैं सिखा दूंगा। ऐसा हुआ भी, जो शुरू के लोग आए दो या तीन, मुझे मुझे एक्चुअली इनिशियली चाहिए थे मैनेजर्स जो मेरी चीज़ों को मैनेज कर सके। तो शुरू में मैंने एक मैनेजर हायर किया, वो मैनेजर एक्चुअली था भी नहीं, उसके प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग थी, उसके पास एक लीडरशिप क्वालिटी, तो मैंने उसको हायर किया। और उसने उसको मैंने बताया कि भाई देखो अब हमें एक वीडियो एडिटर की ज़रूरत है, ग्राफिक डिज़ाइनर की ज़रूरत है, ऐसे ऐसे करके, और ये टीम हमारे पास है, ये हमें हायर करनी है। फिर उसने मेरी आगे मदद की कि हायरिंग करने में एक पियोन की भी एक पियोन की भी ज़रूरत पड़ती है, छोटा काम बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो छोटे छोटे काम हम नहीं कर सकते। तो फिर मैंने, ये सिंपल प्रोसेस होता है कि आपको अगर कोई काम करवाना है, सबसे पहले आप खुद कितना हायरिंग करोगे, कितने लोगों से लाइजनिंग करोगे, काम आपको बहुत सारा करना है। मैं एक यूट्यूबर हूँ, मुझे वीडियोस बनानी है, तो मैं सारा दिन अगर हायरिंग में पूरा दिन जाता है। In that case what I did, मैंने एक मैनेजर हायर किया, वो मैनेजर को मैंने बताया कि ये मेरी रिक्वायरमेंट है, उसने आगे के इंटरव्यूज कंडक्ट किए और आगे मेरी टीम बनाई। और फॉर्चुनेटली क्या हुआ, जैसे जैसे मैंने आपको उसको एक्चुअली ये ट्री बनाना इट्स वेरी इजी जब आपके पास जीडी डिफाइन हो, जॉब डिस्क्रिप्शन डिफाइन होना चाहिए कि आपको क्या चाहिए। मैंने उसको बता दिया कि अपने को अभी हाल फिलहाल एक वीडियो एडिटर की जरूरत है, एक ग्राफिक डिजाइनर की जरूरत है और एक हमको चाहिए ऐप पे काम करने वाली मैनेजर और। तो उसने उस हिसाब से you know आगे लिंक्डइन पे सर्च किया, बहुत जगह पे पोर्टल्स पे डाला, फाइनली अपने आप ट्री बनता चला गया। ये एक you know प्रोसेस करने का सिंपल तरीका है कि आप खुद मत you know अपने आप को एग्जॉस्ट करो, बेटर है कि आप एक कोई मैनेजर ऐसा ढूंढो। और अगर अगर आप एक कंपनी चला रहे हो, Start-Up चला रहे हो, तो सबसे पहले आप एचआर की हायरिंग कर लो, क्योंकि उसे पता होता है कि रिसोर्सेज को हायर कैसे करना है, वो बेटर ऑप्शन है।
Sir, I completely agree with this point.
बिकॉज़ मैंने ये चीज़ बहुत बार नोटिस की है कि startup founders जो होते हैं ना, वो एक बहुत बड़ी गलती क्या करते हैं कि सारी चीज़ें खुद करना चाहते हैं और वो किसी के ऊपर डिपेंड इसीलिए नहीं रहना चाहते क्योंकि उनको भरोसा नहीं होता है कि जिस क्वालिटी का काम मैं करूंगा उस क्वालिटी का काम वो सामने वाला बंदा करेगा या नहीं। तो इस केस में मुझे ऐसा लगता है, पर्सनली मेरा ओपिनियन ये है कि आपको दूसरों के ऊपर थोड़ा ट्रस्ट कर लेना चाहिए। यहाँ पे खुद बाहुबली बनने से अच्छा है कि यार थोड़ा काम उसको भी दे दो, वो बंदा भी वो चीज़ कर लेगा। और भले ही आप अगर टेन आउट ऑफ टेन उसको कर पाओगे, बट वो अगर टेन आउट ऑफ नाइन भी कर लेगा तो कहीं ना कहीं एक टाइम के बाद वो आप तक, आपके लेवल तक पहुंच जाएगा, बट आपका वो जो काम है वो लिटरली आपके बिना भी हो पाएगा और आप ग्रोथ पे फोकस कर पाओगे। तो यहाँ पे आप पहले अपने कंपनी में, मतलब आप तो लीडर हो ही, आपको तो लीडर बनना ही है, बट आपके अलावा और लीडर्स को हायर करना है जो लीडर्स आपके अंडर एक पूरा प्रोसेस बना सके, पूरे लोगों को ऐसे बिल्ड कर सके जो कि काम को ऑटो मोड पे लेके जाए, जहां पे हर एक चीज में आपको इन्वॉल्व होने की जरूरत नहीं है।
पर ये इसमें एक चीज ऐड करता हूं मैं, ये एक शॉर्ट टर्म प्रोसेस बिल्कुल नहीं है, इसमें समय लगता है, ठीक है, और वो राइट पर्सन मिलना बहुत ज्यादा जरूरी है, इसके लिए आपको जद्दोजहद करनी पड़ेगी।
बिल्कुल बिल्कुल, और उसके लिए लक भी होना चाहिए। <laughs> जैसे आपके साथ सचिन सर है। <laughs> ओके सो सर, Start-Up के बारे में अभी ह्यूमन रिसोर्स वगैरह ये सब चीज़ें तो हो गई, बट सबसे बड़ी जो दिक्कत आती है लोगों के सामने वो है पैसा, ठीक है? बिकॉज हम लोग कितना भी कुछ करें तो एक कुछ ना कुछ अमाउंट, मतलब पाँच हज़ार भी लो, बट कुछ ना कुछ एक अमाउंट आपको चाहिए होती है। और बहुत से ऐसे हमारी ऑडियंस है कि जो स्टूडेंट्स है उनके लिए ये अमाउंट भी बहुत बड़ी है, तो वो सब फाइनेंस कैसे अरेंज करें? कुछ ऐसे ट्रिक्स है जिससे हम लोग ये स्टार्टिंग का जो छोटा मोटा पैसा है वो हम कहीं से अरेंज कर सकते हैं हमारे startups के लिए या बिजनेस के लिए।
हम्म देखिए, थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट तो आपको घर से लगाना चाहिए अगर आपको अपने आइडिया पर भरोसा है। एक बात याद रखो, जो एंजल इन्वेस्टर्स या वीसीज होते हैं, पहले तो वो ये देखते हैं कि आपको अपने आइडिया पे कितना भरोसा है। अगर आप अपनी जेब से एक रुपया लगाकर खर्च ही नहीं करना चाहते तो सामने वाला बिलीव कैसे करेगा? वो अलग बात है, पर ऐसा पॉसिबल है नहीं कि किसी के पास अपने आइडिया के लिए जेब से हजार रुपये भी ना निकले। और अगर आप अपनी जेब से हजार रुपये ना नहीं निकाल रहे हो तो आप अपने Start-Up आइडिया के लिए पूरी तरह से कमिटेड हो ही नहीं। तो पहला तो आप खुद आप अपनी सेविंग्स निकालो। आप ये मत सोचो कि मैं अपनी जेब में मेरे पास हजार रुपए है वो तो मैं सेव करके रखूंगा और दूसरे के पैसे ही लगाने हैं, ये गलत तरीका है। तो जब आप आपके पास आपको अपने Start-Up आइडिया पे भरोसा है, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपके पास, आपको लगता है स्केलेबल है, इससे एक बिजनेस बनाया जा सकता है, सबसे पहले आप खुद रिस्क उठाओ, क्योंकि आप रिस्क, आप, आपको रिस्क उठाता देखकर चार लोग आपकी मदद करने के लिए आएंगे। लेकिन अगर आप खुद रिस्क उठा नहीं रहे हो, चार लोगों के पास मदद मांगने जा रहे हो, तो कोई नहीं आएगा। तो पहली चीज तो यह है कि आप खुद रिस्क उठाओ। दूसरा, मान लीजिए आपके पास रिस्क उठाकर ही हजार रुपए ही हैं या दो हजार रुपए हैं, इन दैट केस आप लोगों को अपने आइडिया के बारे में बताओ। कई लोग है ना हेजिटेट करते हैं, स्टार्टअप आइडिया कहीं चोरी हो गया तो। देखो ऐसा है, स्टार्टअप आइडिया देखो आप जो सोचे हो ना साइमल्टेनियसली वो चीज बहुत लोगों ने सेम टाइम पे सोची होगी, ठीक है। और स्टार्टअप आइडिया को कॉपी करना आसान नहीं है। आज मैं आपको पांच आइडियाज बता दूं, लेकिन फिर भी देखो स्टार्टअप को करना इतना आसान होता तो बात ही क्या थी। इन दैट केस सबसे इंपॉर्टेंट, पैसे से भी इंपॉर्टेंट है कंसिस्टेंसी और कमिटमेंट, जो लोगों में नहीं होता है। आज यूथ में पेशेंस ही नहीं है। तो मैं आपको बता भी दूंगा, अगर आप में कंसिस्टेंसी और पेशेंस नहीं है तो आप उस आइडिया को परस्यू करोगे ही नहीं। तो स्टार्टअप आइडियाज चोरी नहीं होते, हर किसी की हिम्मत नहीं होती स्टार्टअप को आगे परस्यू करना। सो इन दैट केस वो चीज तो भूल जाओ। फिर उसके बाद अगर आपको फंड चाहिए तो आप लोगों से शेयर करो, आपको फीडबैक्स भी मिलेंगे, जरा समझिए। और अगर किसी से शेयर करते वक्त उसको आइडिया पसंद आ गया और वो कहे चल मैं तेरा बिजनेस पार्टनर बनता हूं, तो आपके पास कहीं ना कहीं फंड जनरेट कर सकते हो आप उस पर्टिकुलर पॉइंट पर। अपनी फैमिली से ले सकते हो, फ्रेंड से ले सकते हो, पर शुरुआत करना बहुत ज्यादा जरूरी है। एक बार अगर आपने कमिटमेंट दिखाई तो मैं आपको कह रहा हूं आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे जो आपको हेल्प करने को तैयार हो जाएंगे। गाड़ी के ऊपर धक्का आप ही को लगाना शुरू करना पड़ेगा, क्योंकि एक बार गाड़ी को धक्का लगा रहे हो तो शायद चार लोग और आ जाए धक्का लगाने के लिए, बट आप ही खुद ही हेजिटेट कर रहे हो, सोच रहे हो व्हाइट कॉलर पहना हुआ है, शर्ट गंदी हो जाएगी, क्या करूंगा, मेरा पैसा लॉस हो जाएगा, फिर कोई नहीं आएगा। सो, ये बहुत ज्यादा जरूरी है सेल्फ कमिटमेंट।
राइट और जैसे अभी सर ने कहा कि आपका आइडियाज जो है वो साइमल्टेनियसली ऐसे बहुत से लोग सोच रहे हैं। आई कंप्लीटली अग्री बिकॉज बहुत से ऐसे आइडियाज है जो मार्केट में अभी है जिसके ऊपर स्टार्टअप बने हुए हैं, और जब लोगों से बात करते तो लोग बोलते हैं कि यार ये आइडिया तो मैंने सोचा हुआ था, ये आइडिया पता नहीं मतलब कैसे चोरी हो गया। <laughs> तो ऐसे आइडियाज लोगों के पास बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो एग्जीक्यूशन है उस आइडियाज का, तो वो आप कैसे करते हो? अभी एडटेक मार्केट की अगर हम लोग बात करें तो एडटेक मार्केट में ऐसे मल्टीपल startups है, मल्टीपल कंपनीज है, लेकिन कुछ ऐसी कंपनीज है जो खुद को दूसरों से अलग दिखा पा रही है। तो वो खुद के कुछ यूएसपीज लेके आते हैं, खुद कुछ ऐसा एग्जीक्यूट करते हैं जो एक्चुअल में लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व करे। आप कैसे अपने आप को डिफरेंशिएट कर पाते हो मार्केट में, कैसे शोकेस कर पाते हो, तो उस हिसाब से आपका वैल्यू और आपके प्रोडक्ट का वैल्यू डिसाइड होता है। तो आई फील आपका जो एग्जीक्यूशन है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंस्टेड ऑफ आपके आइडिया के ऊपर टेंशन लेने से ज़्यादा कि यार इसके इसके साथ शेयर करूंगा तो कुछ प्रॉब्लम होगा, उसके साथ शेयर करूंगा। बिंदास होकर शेयर करो। जस्ट याद रखना कि आपके जो यूएसपीज है उसको आप सोच समझ के शेयर करो।
आज आज ऐसा सिनेरियो है कि रेयर केस में you know inventions बचे हैं, डिस्कवरीज ही हो रही हैं, समझने की ज़रूरत है हमें। तो जैसे एग्जांपल मैं देता हूँ आपको, बिग बास्केट है, वो 2012 में आ गया था कि मैं ग्रोसरी को घर पे डिलीवर करूँगा, ठीक है, लेकिन और 2012 से आज 2022 है, अब भी जाकर कोई वो you know multi millionaire billionaire company बनी है। ज़ेप्टो 2020 में आया, दो साल में मिलियन यूनिकॉर्न बनने की कगार पर है। क्या लेकर आया वो? कुछ नहीं किया उसने, वो भी ग्रोसरी और ये सब सामान ही डिलीवर कर रहा है, सिर्फ एक टैगलाइन के साथ है, मैं दस मिनट में करूँ।
इससे प्रॉब्लम कितनी सोल्व होती है। वो क्यों बोला दस मिनट में करूंगा, समझने की जरूरत है। सिर्फ एक टैगलाइन ने उसकी जिंदगी बदल दी, चार हज़ार पाँच सौ करोड़ की कंपनी बन गई सिर्फ दो साल में। लोगों को सपना होता है। रीजन क्या था? क्योंकि उसे पता है कि अगर जैसे आप अपना एग्जाम्पल ले लो, अगर आपके घर में कोई चीज़ नहीं है, आपको भूख लग रही है, तो आप क्या सोचोगे? सिंपल है, आप सोचोगे मैं बाहर जाऊं, पास में एक शॉप होगी, उससे सामान लेकर आऊं, घर पे बना लूं। उसमें दस ही मिनट का समय लगता है। उसने इस प्रॉब्लम को सिर्फ टैगलाइन बना दी और वो कामयाब हो गया। जो काम दस साल में नहीं किया बिग बास्केट ने, उसने वो दो साल में कर लिया। सो इट्स ऑल अबाउट कि कोई एग्जिस्टिंग आइडिया है। इनफैक्ट Start-Up का मतलब यही होता है कि या तो कोई प्रॉब्लम को आप ढूंढ रहे हो, नई प्रॉब्लम है उसको सोल्यूशन ढूंढ रहे हो, तो आज के सिनेरियो में थोड़ा सा पॉसिबल नहीं, क्योंकि ऑलमोस्ट सारी प्रॉब्लम्स एड्रेस हो चुकी हैं। हाँ, जो एग्जिस्टिंग प्रॉब्लम का सोल्यूशन है उसे सुधारा जा सकता है, जो कि ज़ेप्टो ने किया और बाकी लोग भी उसे फॉलो कर रहे हैं। तो आप किस किसी एग्जिस्टिंग काम को कितना अलग तरीके से कर सकते हो ना, वो मायने रखता है आज के टाइम पे, उसमें क्या अलग कर सकते हो।
बिल्कुल। और आई पर्सनली फील कि जो फर्स्ट मूवर एडवांटेज है वो सिर्फ कहने के लिए है, आपका एग्जीक्यूशन यहाँ पे इतना मैटर करता है कि अभी ऐसी मार्केट में बहुत सारी कंपनीज है जो कि फोर्थ फिफ्थ आई है, मतलब उनका जो आइडियाज था वो किसी से इंस्पायर्ड होके उन्होंने स्टार्ट किया था, लेकिन जिनसे वो इंस्पायर होके उन्होंने स्टार्ट किया था उनसे भी वो मल्टीपल टाइम्स बड़े बन चुके हैं। जैसे कि फेसबुक एक एग्जाम्पल है, फेसबुक कोई फर्स्ट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म नहीं था, उससे पहले भी बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स थे, लेकिन उन्होंने लोगों के नीड को समझते हुए अपने आप को अलग से शोकेस किया, उन जो एग्जिस्टिंग startups थे उनसे डिफरेंशिएट किया खुद को, और वो इतने बड़े बन गए। तो ऐसे आपके आइडियाज को अगर आप दूसरों से डिफरेंशिएट करते हो तो आपको नया एकदम कोई यूनिक आइडियाज, हटके आइडिया सोचने की जरूरत नहीं है। जो एग्जिस्टिंग चीजें हैं उसको आप कैसे बेटर बना सकते हो। और अभी अब कुछ टाइम से हम लोग देख रहे हैं सर कि जो टाइम स्पैन है ना वो जितना कम करते जा रहे हैं वहां पे startups बनते जा रहे हैं। कि अभी आपने एग्जांपल दिया जेप्टो का और बिग बास्केट का। बिग बास्केट अगर समझो कि एक घंटे में अगर डिलीवर करता है तो जेप्टो दस मिनट में डिलीवर कर रहा है। तो यही सिस्टम वीडियोस में भी था कि पहले यूट्यूब था या फिर बड़े बड़े वीडियो प्लेटफॉर्म्स थे, तो वहाँ पे मल्टीपल लाइक बड़े वीडियोस रहते थे, फॉर एग्जांपल दस मिनट, बीस मिनट के, पाँच मिनट के। तो ये कहीं ना कहीं पे कम हो रहा है। और उसके बाद आया टिकटॉक, तो उसने तो डायरेक्टली आई गेस एक मिनट के अंदर ही था वो, या पंद्रह सेकंड का कुछ तो था, तो वहां पे इतना उन्होंने शॉर्ट कर दिया। और वो जो टिकटॉक प्लेटफॉर्म था वो रातों रात मतलब फेमस हो गया, बहुत ज्यादा लोगों ने उसको एक्सेप्ट कर लिया। तो ये टाइम कम करने का जो फंडा है, मतलब अभी एग्जिस्टिंग चीजों में अगर टाइम लग रहा है तो उसको आप रिड्यूस करते जाओ और अपना नया Start-Up बनाओ, ऐसा कुछ फैड मार्केट में अभी चल रहा है।
नहीं, यहाँ पे मैं एक चीज़ ऐड करता हूँ कि कई चेंजेस अच्छे के लिए होते हैं, कई चेंजेस बुरे के लिए होते हैं। आज भी मैं आपको बताता हूँ कि जो यूजफुल वीडियोस हैं यूट्यूब पर अगर जाओगे आप यूजफुल कंटेंट देखना चाहते हो ना, उसके लिए आपको टाइम कंज्यूम करना पड़ेगा। वो आपको 10-15 सेकंड या एक मिनट में नहीं मिलने वाली है, फ्रैंकली स्पीकिंग।
और उसमें यूजफुल कंटेंट जो लिटरली आपको सीखना समझने के लिए 10-15 सेकंड में कोई सिखाया समझा नहीं सकता, ज़रा समझने की ज़रूरत है। तो आ, मैं जो चेंज आया है वीडियो की ड्यूरेशन को लेके, वो लोग थोड़े इम्पेशेंट हो गए हैं। पर आप ये भी तो देखो कि जो टिकटॉक का या शॉर्ट्स का या रील का हम बात करते हैं उसमें बहुत ही कम creator है। जैसे हम लोग एक मिनट फिर भी लेते हैं कहानी को बताने के लिए, लोग पंद्रह सेकंड में क्या डिलीवर करें जरा वो देखने की भी जरूरत है। उसमें ज्यादातर जो कंटेंट है वो यूजफुल नहीं है, वही डायलॉग को लिपसिंग करना, सॉन्ग्स में नाच लेना, you know. पर अगर कोई पंद्रह सेकंड या बीस सेकंड में आपको कुछ यूजफुल सिखा रहा है जिससे आपकी माइंड स्ट्रेंथ बढ़ती है या फिर स्किल बढ़ती है, वो अलग बात है। अदरवाइज ये सब यूजफुल नहीं है। अगर आप यूट्यूब पे यूजफुल कंटेंट देखोगे तो आपको एक मिनट में मिलने से रहा नहीं मिल पाएगा। और आज भी मैं बोलता हूं कि यूट्यूब की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ ही more than three minute videos ही हैं, थ्री या फोर मिनट वीडियोज ही हैं। और इनफैक्ट मैं आपको एक और चीज ऐड करता हूं, यूट्यूब वीडियो का सबसे बड़ा you know hub हो सकता है, लेकिन फेसबुक उस पावर को जानता है। अगर आप फेसबुक पे देखोगे तो फेसबुक तीन मिनट से कम वाली वीडियो को मोनेटाइज करता ही नहीं है। आज भी फेसबुक के ऊपर तीन मिनट या उससे ऊपर की वीडियोस ही मोनेटाइज है और उस पर ज्यादा एम्फेसाइज करते हैं कि उनको पता है कि तीन मिनट से कम से कम तीन मिनट में लोग अपनी बात को प्रॉपर तरीके से कहते हैं। ये शॉर्ट्स का जो जमाना आया है बेसिकली उसमें you know content quality थोड़ा गिर गया है, मुझे वो थोड़ा अफसोस होता है। और इसको उससे जोड़ के नहीं देखा जाना चाहिए कि टाइम कम होते जा रहा है तो बेसिकली वहाँ Start-Up खड़े होते जा रहा है। मैं इसमें नहीं मानता हूँ, ये शॉर्ट टर्म ट्रिक्स है।
मुझे ऐसा लगता है कि लोगों का जो आ, लोग यहाँ से बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं इन सब चीज़ों से कि शॉर्ट मतलब 10-15 सेकंड का जो वीडियो था तो वहाँ पे मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो रही थी कि कोई आ, सामने आके डांस कर रहा है, लिपसिंग कर रहा है वगैरह, वो सारी चीज़ें, तो उसको लोग मतलब घंटे घंटे वो लोग उसको देख देखे जा कंज्यूम कर रहे हैं।
एक्चुअली यहाँ पर समझने की जरूरत है, ये कंजप्शन जो है बेसिकली हमें टाइम पास के पॉइंट ऑफ व्यू से हो रहा है, लर्निंग के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है। मैं आपसे पूछता हूँ, जब हम ये स्क्रॉल करते हैं इस तरह से तो आप एक्चुअली बस आपको आपको मजा आ रहा होता है, टाइम पास हो रहा होता है या आपका ध्यान बढ़ रहा होता है, आप कुछ सीख नहीं रहे होते हो। पर अगर आपको प्रॉपरली कुछ सीखना है, जैसे मान लो गलती से आपका you know आपका जो यूट्यूब अकाउंट है उसे ब्रांड अकाउंट में कन्वर्ट करना है ताकि आप आगे you know अपने सिस्टम में और लोगों को मैनेजर्स बना सको, ये पंद्रह सेकंड में पॉसिबल नहीं है। और अब आपको ना ये इसलिए करना जरूरी है क्योंकि आपकी नीड है। इन that case आपको एक लंबी वीडियो देखनी पड़ेगी। तो ये यूजफुल कंटेंट है जो लिटरली आपको कुछ सिखाता है, और it's not about brand account only. और बाकी सब चीजें देख लो, घर पे किसी महिला को सब्जी बनानी सीखनी है, पंद्रह सेकंड में तो नहीं सीख पाएगी। किसी अपनी सासू माँ को you know उसे इंप्रेस करना है तो पंद्रह सेकंड में तो वो सब्जी नहीं बना सकती। चाय बनाना सीखना तो वो भी पंद्रह सेकंड में पॉसिबल नहीं है। तो अगर कुछ सीखना है किसी को इंप्रेस करने के लिए या फिर स्किल को एनहेंस करने के लिए या मेंटल एबिलिटी को एनहेंस करने के लिए, तो वो पंद्रह सेकंड में पॉसिबल नहीं है। वहां पे आप सिर्फ टाइम पास कर रहे हो और ये चीज आप खुद भी फील कर सकते हो। जब आप रील को खोलते हो या शॉर्ट्स को खोलते हो, पंद्रह सेकंड में स्क्रोल अप करते हो, तो क्या फीलिंग होती है, आप खुद फील करके देखिए।
इवन I support बड़े वीडियोस को ही मेरा सब, मैं हमेशा सपोर्ट करता हूँ और मैं भी जो कंटेंट क्रिएट करता हूँ वो भी बड़े वीडियोस पे ही है। लेकिन ये जो मार्केट शिफ्ट हो रहा है शॉर्ट वीडियोस पे, उसके बारे में I just want to know कि योर पर्सपेक्टिव कि ये फ्यूचर में क्या क्या होगा, इसका क्या हो सकता है कि लोग वापस से बड़े वीडियोस पे आ जाएंगे या फिर जो शॉर्ट वीडियो चल रहा है वो वही कंटिन्यू रहेगा।
नहीं नहीं, सैचुरेशन लेवल आएगा इसका, एग्जॉस्ट हो जाएंगे लोग, कब तक ये डांस और लिपसिंग की देखते रहेंगे, है ना। अल्टीमेटली आपके माइंड को वो क्या कर रहा है, बेसिकली कंज्यूम कर रहा है, स्किल को इंक्रीज नहीं कर रहा है, एनहेंस नहीं कर रहा। तो कहीं ना कहीं आपको फाइनली फील होगा कि मैं क्यों अपना टाइम वेस्ट कर रहा हूँ। आप ऑटोमेटिकली you know अपने काम पे ध्यान दोगे और यूजफुल कंटेंट की तरफ आओगे। और ये यूट्यूब का ये पावर है, वो उसे समझना चाहिए और अल्टीमेटली वो पावर उसको आगे एनहेंस करवाएगा, no doubt.
Okay all right sir, तो हमारे अभी
अच्छा, बाकी आप ये सवाल ही पूछ सकते हैं, आप खुद शॉर्ट्स बनाते हो तो बाय the way में पंद्रह सेकंड के शॉर्ट्स हम लोग नहीं बनाते। हमारा जो फैक्ट और Motivation का होता है वो एटलीस्ट एक मिनट लेता है। हमको खुद को महसूस होता है कि यार तीस से चालीस सेकंड तो एटलीस्ट हमें चाहिए अपनी बात कहने के लिए, हम उससे कम में बना ही नहीं सकते। तो हम लोग
उल्टा और सर यहाँ पे और एक चीज़ मैं मेंशन करना चाहूँगा कि जो पंद्रह सेकंड में जो कंटेंट आप देते हो, एक तो वो फुलफिल नहीं करता है चीज़ों को या उस बात को कन्वे नहीं कर पाता है, और सेकंड अगर आप कोई मीनिंगफुल चीज़ अगर उसमें देनी है आपको तो वहाँ पे भी बहुत मेहनत लगता है कि पंद्रह सेकंड में अगर आपको एक चीज़ को एक्सप्लेन करना है तो आपको आपके पास एक तो बहुत कम टाइम है और आपको वो बात पूरी समझानी है, तो वहाँ पे आपका ज़्यादा टाइम लगता है इंस्टेड ऑफ बड़े वीडियोस में जो क्रिएशन में टाइम लगता है।
एग्जैक्टली।
तो ये बात भी एक है। तो जो लोग पंद्रह सेकंड में क्रिएटिव कंटेंट या फिर कुछ नॉलेजेबल चीज़ें शेयर कर रहे हैं तो उसके लिए भी गाइज उनका जो हार्डवर्क है वो भी अप्रिशिएट होना चाहिए यहाँ पे।
एक और चीज़ मैं ऐड करता हूँ, जब मैं टिकटॉक में गया था सेवन पॉइंट टू मिलियन फॉलोअर्स थे मेरे वहाँ पे। टिकटॉक वाले खुद मुझे बोलते थे कि मेरी वीडियोस का एवरेज वॉच टाइम सबसे ज़्यादा है। जनरली वहाँ पर दस सेकंड का एवरेज वॉच टाइम था, मेरे वीडियोस पे थर्टी एट सेकंड का एवरेज वॉच टाइम था। बिकॉज हम लोग जो फैक्ट ऑफ Motivation की वीडियोस बनाते हैं उसमें, हाँ ये बात बिल्कुल अग्री करता हूँ। आ, इन्होंने जो बोली कि समय बहुत ज़्यादा लगता है, कई लोगों को लगता है कि शॉर्ट बनाने में क्या ही समय लगता होगा, हमारे रिकॉर्डिंग के पास कम, बाद कम से कम तीन घंटे लगते हैं उसे एडिट करने में। तो आ, बिल्कुल इसको अप्रिशिएट करा जाना चाहिए, नो डाउट।
गाइज आप लोग जो मतलब ये एक क्रिएटर्स वाली बात हो गई अभी हाँ। कि आप लोग जो एक मिनट का शॉर्ट देखते हो उसके पीछे अराउंड सात से आठ घंटे की मेहनत होती है कि टॉपिक ढूंढो, उस टॉपिक का, का रिसर्च करो, उसका एक स्क्रिप्ट बनाओ, उसको शॉर्ट करो, उसको री एडिट करो, उसको शूट करो और फिर उसके बाद उसको एडिट करो, उसका अपलोडिंग का डेटा, उसका थंबनेल, ये सारी चीज़ें बहुत बड़ा प्रोसेस होता है, पर लोगों को उसके पीछे एक सिर्फ एक मिनट का शॉर्ट दिखता है। तो उस मेहनत को भी अप्रिशिएट करना चाहिए ऐसा मुझे लगता है एज अ creator.
और मैं यहाँ फिल्टर कर देता हूँ, मुझे वो रील्स और Motivation वीडियोस बहुत अच्छी लगती है जो पंद्रह सेकंड में अपनी इफेक्टिव बात कह देती हैं, जैसे कि जैसे कि इनकी खुद की वीडियो, ये फिफ्टीन सेकंड में वो बात कह देते हैं जो कभी-कभी क्या होता है, words, words are the most powerful weapons.
शब्द बहुत पावरफुल होते हैं। कभी कभी हम लोग निराश होते हैं और हमारे सामने अचानक से कोई एक ऐसी वीडियो आ जाती है जो कि पंद्रह सेकंड में हमारे एक तीर छोड़ती है दिमाग में और हमें क्लैरिटी आने लगती है थॉट प्रोसेस में। तो ऐसी वीडियोस बहुत काम की हैं, लेकिन अननेसेसरी अननेसेसरी गाने पर you know lip sync करना, डांस करना, वो एंटरटेन कर सकता है बट आपके माइंड को एनहेंस नहीं कर सकता। मेरा ऐसा परसेप्शन।
करेक्ट। सो हम लोग थोड़ा क्वेश्चन को अभी थोड़ा शिफ्ट कर देते हैं। सर, अ, अभी startups कल्चर में ये चीज़ बहुत ज़्यादा आ चुकी है, मतलब पिछले कई सालों से ये चीज़ है मार्केट में कि अगर आपका Start-Up अच्छा चल रहा है तो अभी एक टाइम आता है कि आपको Start-Up को स्केल करना पड़ता है, और अगर आपको Start-Up को स्केल करना है तो ऑब्वियसली आपके पास फंड्स होने ज़रूरी है, और Start-Up के पास इतने फंड्स होते नहीं है बिकॉज रेवेन्यू इतना नहीं होता है, कॉस्ट बहुत ज़्यादा होते हैं, एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो उस केस में बहुत से लोग फंडिंग्स के लिए जाते हैं। तो ये फंडिंग का क्या प्रोसेस होता है और कैसे जो नए लोग हैं मार्केट में वो कैसे लोगों को अप्रोच कर सकते हैं? इसके लिए, इसके लिए कोई वेबसाइट्स है, कोई ऐसे वीसीज है, कोई ऐसे एंजल इन्वेस्टर्स है, आप क्या गाइड कर सकते हो इसको?
देखो, फंडिंग के लिए मैं दो चीज़ें बताता हूँ। जैसे एक इन्होंने सिनेरियो बताया कि Start-Up के पास पैसा नहीं है, फिर वो फंड्स के लिए जाते हैं। तो ऐसे Start-Up जिनके पास पैसा नहीं बचा है, सब एग्जॉस्ट कर दिया, बर्न कर दिया, उसके बाद वो फंडिंग के लिए जाते हैं, उनका बिजनेस में सस्टेन कर पाना बहुत मुश्किल है। पहली बात तो उन्हें एंजल इन्वेस्टर्स या वीसीज मिलेंगे ही नहीं, बहुत मुश्किल है, बिकॉज आपने सब बर्न कर दिया है, ठीक है, और आपका कोई रेवेन्यू मॉडल ही नहीं है। और फिर उसके बाद भी अगर कोई फंड कर रहा है तो वो अपनी शर्तों पे करेगा, जरा समझना, वो आपसे मुंह मांगा परसेंटेज लेगा, पैसे कम देगा, और फिर सिरदर्दी अलग है, क्योंकि फंड लेना आसान होगा शायद, बट उसके बाद उसकी जवाबदेही बहुत है ऐसी कंडीशंस में। एक दूसरी कंडीशन पर आता है। दूसरी कंडीशन एक ऐसी है जिसमें आपका Start-Up है, आपने एक बढ़िया रेवेन्यू मॉडल क्रिएट किया है, आप प्रॉफिट में हो और उसके बाद उसको स्केल करने के लिए आपको फंड चाहिए, तो वो सबसे अच्छा सिनेरियो होता है जिसमें आप पैसा कमा रहे हो, आपने एक बिजनेस मॉडल क्रिएट किया है, आप सेल्फ सस्टेनेबल हो, बस आपको स्केल करने के लिए पैसा चाहिए। इन दैट केस आप अपनी शर्तों में पैसा लेते हो और दबाव में नहीं आते वीसी के। भैया मेरा बिजनेस मॉडल सस्टेनेबल है, मैं इतना बिजनेस, मेरी ये ग्रोथ है, बस सिर्फ स्केल करने के लिए मुझे पैन इंडिया स्केल करना है या मेरे बिजनेस को और बढ़ाना है, मुझे फंड चाहिए, बताइए आपको आना है कि नहीं आना, तो वो आपकी शर्तों पर आता है और वो है सबसे अच्छा फंड रेज। तो पता है बहुत लोगों में गलत फहमी है, गलत धारणाएं हैं कि Start-Up में फंड तब लिया जाता है जब फंड बर्न हो जाता है, पैसा बचता नहीं है। नहीं, वहां पर और दबाव में आके काम करोगे। बेहतर तरीका यह है कि आप अपने मॉडल को, जो आपने सॉल्यूशन ढूंढा है, उसको प्रॉफिटेबल बनाओ। बिजनेस मॉडल इतना तगड़ा होना चाहिए कि वो खुद इन्वेस्टर खुद आपके बिजनेस मॉडल और आपकी प्रॉफिटेबिलिटी को देखकर आपके पास आए कि मुझसे पैसा ले लो, इसे स्केल करो, मैं तुम्हारे बिजनेस का पार्टनर बनना चाहता हूं। वो है एक proper fund raising, जैसे कि नायका के केस में हुआ है, ठीक है। अभी आप आईपीओ देखते हो, ultimate, ultimate, you know path क्या है सबके लिए, आईपी, आईपीओ लॉन्च करना। बहुत सारे आईपीओ लॉन्च हुए, पेटीएम का भी हुआ, नायका का भी हुआ, सारे जो, uh, आईपीओ थे बेसिकली मुंह के बल गिरे हैं, जेप्टो सॉरी जोमेटो का भी, नायका नहीं गिरा। नायका का जो बिजनेस है बेसिकली, उसका जो बिजनेस मॉडल है वो बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल है और बहुत सारे लोगों ने चल के उन्हें पैसा दिया कि ये इन्वेस्ट करता हूँ, करते हैं हम लोग, और उन्हें रिटर्न्स भी मिले, तो वो ज़्यादा बेहतर है। और दूसरा, अगर आपको फंड रेज करने हैं तो देखो, आप प्रॉफिटेबल बिजनेस बनाओगे ना, कानों कान खबर पहुंच जाती है वीसीज के पास, आपकी पूरी प्रोफाइल आपका कच्चा चिट्ठा निकाल लेते हैं और खुद आके सामने से बोलते हैं कि मुझसे चेक ले जाओ।
आपके केस में भी कुछ ऐसा ही हुआ था? <laughs>
हमने एक्चुअली फंड रेज करना चाहा था, तो आपको बताता हूँ कि हमारे केस में जब फंड रेज करने के लिए गए थे, हमने एक्स अमाउंट सोचा था, अमाउंट रिवील नहीं कर सकता हूँ किसी एक्स पर वाई परसेंटेज पर, तो हम लोग क्लोज करना कर दिए थे हम लोग बिल्कुल। फिर लास्ट में चार वीसी और आए कि नहीं हमें भी इन्वेस्ट करना है, एक बार राउंड क्लोज मत करो, ऐसा भी होता है। और क्योंकि रिलेशनशिप, हमारे रिलेशनशिप इतने ज़्यादा अच्छे थे कि उनका चेक हमें एंड टाइम पे लेना पड़ा, थोड़ा राउंड को बड़ा करना पड़ा, तो हमारे केस में ऐसा हुआ था। और अगर ऐसा होता है इससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता। बट मैं फिर भी कहूँगा मेरा जो केस है बेसिकली वो प्री सीड राउंड था। प्री सीड राउंड में हम लोग मेरे नाम पर या बिजनेस के मॉडल के नाम पर पैसा मिल सकता है। अल्टीमेटली जब सेकंड राउंड में जब जाएंगे, अगला राउंड जो होगा जो दिसंबर में हम लोग सोच रहे हैं, वो राउंड बेसिकली हमको हमारे रेवेन्यू मॉडल पे या फिर हमने जो किया इन छह सात आठ महीनों में, उस पे हमें वो राउंड क्लोज करना पड़ेगा। तब मेरी इमेज से ज्यादा बेहतर तरीके से वो चीज काम करेगी।
और गाइज, अ, सर की एक और बात मुझे पता चली है उनके टीममेट से, तो, अ, सर आपका जो A2 ऐप था, म-, अभी जिसको आपने कॉन्कर वर्ल्ड के नाम से, अ, चेंज कर दिया है, रीनेम कर दिया है, तो इस आप ऐप का जो पूरा स्टार्ट था, काम जो आपने इसके ऊपर स्टार्ट किया था वो अक्टूबर से स्टार्ट किया था और, अ, अभी I guess उसको कुछ पाँच महीना, पाँच छः, छः सात महीना हो चुका है।
छः सात नहीं हुआ है, सिर्फ चार ही महीने हुए हैं।
या चार।
अक्टूबर एंड में शुरू किया था, तो नवंबर मान लो, नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी, चार ही महीने, मार्च चल रहा।
हम्म, हम्म, हम्म। तो पाँच, चार पाँच महीने में आपने इस ऐप को अराउंड 500 के तक पहुंचा दिया है, प्लस आपने, अ, फंडिंग भी उठा ली है। अ, मतलब ये सब इतना फास्ट हुआ कैसे? बिकॉज कोई भी स्टार्टअप जब आता है तो उसको at-, मा-, प्रोडक्ट मार्केट फिट, अ, जो होता है वो ढूंढने के लिए अल-, एटलीस्ट छः महीना लग जाता है। तो आपका जो स्पीड था वो नॉर्मल लोगों से ज़्यादा कैसे है, मतलब wha-, what you did?
बेसिकली ये आ, कह सकते हो कि ये सिर्फ एक यू नो आइसबर्ग का टिप दिख रहा है आपको, जो नीचे जो इमारत बनाई है, जो बेस आइस टिप है वो आपको दिख नहीं रही है। वो पिछले सात साल की मेहनत है। जो इमेज बनी उसको बनाने में जो सात साल लगे, उसकी वजह से स्पीड इवेंचुअली हमें देखने को मिली। तो it's all about that hard work.
जिसको हम लोग कह सकते हैं कि अभी हमें जो रिजल्ट दिख रहे हैं वो सब।
सर आई अग्री, मतलब आपके जो रिसोर्सेस वगैरह थे या फिर आपके जो कॉन्टैक्ट्स थे, आपके नेटवर्क थे, वो तो ऑब्वियसली आपके पिछले आज तक की आपकी जो क्रेडिबिलिटी है मार्केट में उसकी वजह से आपको वो सब हेल्पफुल हुआ। लेकिन मैं प्लानिंग की बात कर रहा हूँ कि प्लानिंग इतनी, मतलब ये फास्ट कैसे आप कर ली कर लिए?
अक्टूबर में बेशक हमने लॉन्च किया था, आ, लेकिन उसकी तैयारियां ऑलमोस्ट आठ महीने से कर रहे थे हम लोग कि क्या करना है, कैसे करना है। आठ महीने लगे हमें पूरा काम लॉन्च करने से पहले, आठ महीने हम लोगों ने बिताए हैं। तो ये जो चार पाँच महीने का रिजल्ट है वो आठ महीने, फिर उसके बाद उससे पहले वाली जो मेरी प्रिपरेशन है वो तो है ही साथ में, तो समय लगा है, वो दिख नहीं रहा है, वो अलग बात है। हाँ, जब हमने लॉन्च किया, लॉन्च करने के बाद इतने सारे कोर्सेज जो आप ऐप पर देखते हो, सिर्फ एक या दो कोर्सेज नहीं है, टोटल ट्वेंटी थ्री कोर्सेज हैं। तो ऐसा प्लान तो मैंने भी नहीं किया, मैंने भी नहीं सोचा था। बट uh, जब हमने लॉन्च किया उसके बाद मुझे समझ में आया कि मुझे और कोर्सेज चाहिए, स्किल बेस्ड कोर्सेज, क्रिएटर्स। तो फॉर्चुनेटली मुझे टीम अच्छी मिल गई जिन्होंने बैक टू बैक लॉन्चेस किए कोर्सेज को, तो वहाँ पे वो कोर्सेज का फेवर मिल गया। कोर्सेज और डाउनलोड्स को देखते हुए जब हमने राउंड ओपन किया तो हमारा डेटा ही इतना पावरफुल था कि अगर हमने हमने जिस जिसको बताया कि इस इस तरह का ग्रोथ चल रहा है, हर कोई आगे आया हमारी हेल्प करने के लिए। और इनफैक्ट मैं इसे सिर्फ बिजनेस मॉडल से जोड़ के नहीं देखता हूँ। एक्चुअली हमने जब सोचा था तो ये फिलेंथ्रोपिस्ट काइंड ऑफ या फिर इम्पैक्ट स्टार्टअप वीकेंड से, स्टार्टअप भी अलग अलग तरीके तरीके के होते हैं, हमारा ये इम्पैक्ट स्टार्टअप है। इम्पैक्ट स्टार्टअप में हम लोग सोसाइटी के लिए कुछ करना चाहते हैं, it's not about business only. मैं इसको बिजनेस और फिलेंथ्रोपिस्ट दोनों की तरह देखता हूं। हम इसके थ्रू जो एनजीओज हैं जो कि चाइल्ड एजुकेशन के लिए काम करते हैं, आ, उनको हम लोग हमारे स्किल बेस्ड कोर्सेज फ्री में प्रोवाइड कर रहे हैं, उनके लिए कोई चार्ज ही हम लोग नहीं ले रहे। इनफैक्ट हमने जो पहला अपना कॉन्कर डिजिटल स्कूल है उसको ओपन किया है नोएडा के अंदर, दूसरे की प्लानिंग चल रही है। साल भर में हम लोग ऑलमोस्ट you know ग्यारह और स्कूल्स खोल लेंगे अलग अलग इंडिया के आउटस्कर्ट्स में, और uh, मौका मिला तो हम लोग uh, इसकी संख्या और बढ़ाने की सोच रहे हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। ये सब देखते हुए जब हमने राउंड ओपन किया तो आ, लोगों को समय लगता है राउंड क्लोज करने में, हमें वो समय भी नहीं लगा, हमें बहुत जल्दी कमिटमेंट्स और बहुत जल्दी मनी फ्लो हुआ। ये हमारे लिए प्लस पॉइंट था।
ओके सर, ये इसमें डिफरेंस मतलब एक टाइम स्पैन कितना लगा जब आपने प्रीसीड राउंड ओपन किया और उसको क्लोज किया, ये कितना टाइम का?
ये हमने मुश्किल से सत्ताईस अट्ठाईस दिन में ख़त्म कर दिया
ग्रेट। तो गाइज मैंने इससे पहले जो सुना था, मतलब आ, सबसे कम टाइम में अपना राउंड क्लोज किया, मेरा एक दोस्त है उन्होंने किया था, वो दो महीने का था। ये मैंने सबसे कम टाइम वाला पहला पहली बार सुन रहा हूँ। So yeah this is quite new thing for me. And sir के साइड से भी इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग और भी कुछ बातें करेंगे आगे आने वाले podcast में वगैरह।
था। और इनफैक्ट हमें जो बैक कर रहे हैं हमारे स्टार्टअप को, बिकॉज वो आइडिया इतना पावरफुल है। सो, मैं पहले ही कह चुका हूँ ये इम्पैक्ट स्टार्टअप है जिसमें हम लोग प्योरली बिजनेस के बारे में नहीं सोच रहे, स्किलफुल इंडिया के बारे में सोच रहे हैं। सो, उसको बैक करने वाले बहुत अच्छे लोग हैं। वेदांतों के जो हमारे फाउंडर्स हैं वो खुद उसे बैक कर रहे हैं इस आइडिया को, पुलकित सर, आनंद सर।
वो हमारे एंजल इन्वेस्टर हैं। और उसके अलावा बहुत सारे अच्छे अच्छे लोग इस Start-Up के साथ जुड़े हैं। बहुत नामी लोग, यूट्यूबर्स जैसे महेंद्र भाई हो गए, वो इन्वेस्टर हैं, और हिमांशी सिंह वो इन्वेस्टर है, नेहा अग्रवाल इन्वेस्टर है। तो ऐसे यूट्यूबर्स, मेरी यूट्यूब कम्युनिटी खुद इन्वेस्टर है। तो ये एक मेरा सर्किल ही था, वहाँ से मुझे इन्वेस्टमेंट बहुत आसानी से मिल गया। वो मुझे मेरे नाम पर इस आइडिया पे बिलीव करते थे, तो मुझे ज़्यादा समय लगा नहीं, क्योंकि उनको पता था कि ये बंदा देखा है उन्होंने कि अब मेरे साथ it's not about ये बंदा, मैं जो सोच लेता हूँ मैं पूरा जी जान लगा देता हूँ उसके लिए। That's what I am.
ये बात मैंने आपके टीम से भी सुनी है। <laughs> ओके ऑल राइट सर, तो अभी आप जो एडटेक में हो तो फ्यूचर में जो ऑडियंस है वो आपको और कौन से कौन से startups में, बिजनेसेस में देख सकती है?
मैं ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं कर रहा हूँ, मुझे एक्चुअली बस ये जो बिज़नेस है जो अभी मैं कर रहा हूँ स्किल, और उसके साथ एक और एक वो भी एजुकेशन से रिलेटेड ही है, वो दो आइडियाज़ पे ही मैं काम करके इनको पावरफुल बनाऊँगा, इनको स्केल करूँगा। ये दो बिजनेसेस हैं, पहला बिजनेस अभी चल रहा है और इस आइडिया को बड़ा करना है, उसके बाद जब ये बड़ा हो जाएगा, ऑटो पायलट मोड में आ जाएगा, तो दूसरा आइडिया ऑलरेडी है हमारे पास जिसका मैंने पूरा तैयार करके रखा है, उस आइडिया को मुझे लॉन्च करना है। तो दो आइडियाज़ हैं बस, इसके अलावा मैं कुछ नहीं सोच रहा हूँ, क्योंकि बेहतर यही है कि आप एक ही जगह पे सोच के उसको बड़ा करो। अगर आप डाइवर्सिफाई होते हो तो आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे लाइफ में आपको करना क्या है। सो कम करें, बेहतर करें, इम्पैक्टफुल करें, ताकि लोग याद रखें, यही मेरा सपना है।
Okay, thank you so much sir for your time and valuable things which you have shared with us. दोस्तों आपको और क्या-क्या डाउट्स है आप कमेंट्स में ज़रूर बताना। इवन A2 Sir के जो इंस्टाग्राम हैंडल्स वगैरह है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दूंगा, तो जो भी क्वेश्चंस है वो आप डायरेक्टली सर से पूछ सकते हो, और जो भी कमेंट्स में आपको क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके दिमाग में अभी तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हो। uh, मैं A2 Sir के साथ वो क्वेश्चंस भी ज़रूर शेयर करूँगा। सो गाइस, हमारा जो नेक्स्ट podcast होने वाला है वो होने वाला है एक ब्लॉकचेन पर्सनालिटी के साथ, क्रिप्टो करेंसी वगैरह इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग नेक्स्ट आने वाले podcast के बारे में बात करेंगे। तो until then, see you guys, bye bye.
Last में जाते जाते कोई अगर आपको आपकी औकात याद दिलाए और कहे कि तू अपने औकात से ज़्यादा बड़े सपने देख रहा है, तो उसे एक बात बोलना, मैं नहीं बदलूंगा अपने सपनों को अपनी औकात से मेल खाने को, मैं बदलूंगा अपनी औकात को ताकि वो मेरे सपनों से मेल खाए।